हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं CA Abhilash Agrawal, आपका अपना दोस्त, और आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको Section 115 BAC या कहें New Tax Regime के बारे में जानकारी दूंगा। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे क्या है Section 115 BAC new tax regime, कौन लोग इसके दायरे में आते हैं, कौन लोग इसके दायरे में नहीं आते हैं, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं, कैसे इसको ऑप्ट करें, कैसे इस ऑप्शन को लें कि हम नए टैक्स के दायरे में आ जाएं, हम पर पुराने टैक्स का जो रेट्स हैं वो अप्लाई ना हो। तो आइए शुरू करते हैं आज की चर्चाएं। Section 115 BAC income tax act के अंतर्गत इनकम टैक्स एक्ट में फाइनेंस एक्ट 2020 या कहें बजट 2020 के माध्यम से जोड़ा गया है। यह सेक्शन दो लोगों को कवर करता है, individuals and HUF, Hindu undivided families. केवल यही दो इसमें कवर होते हैं। बाकी LLPs, limited liability partnerships, partnership firms, cooperative societies, trust companies आदि इसके अंतर अंतर्गत कवर नहीं होते हैं। Section 115 BAC के माध्यम से जो लोग नए टैक्स के स्लैब्स हैं उनमें जाना चाहते हैं वो इस असेसमेंट ईयर 2021-22 से नए टैक्स रिजीम को ऑप्ट कर सकते हैं और जो इनकम टैक्स के अंतर्गत कम दरों पर टैक्स दे करके अपना टैक्स बचा सकते हैं। लेकिन इसमें यह भी है कि यह कुछ लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, कुछ लोगों के लिए नुकसानदायक साबित होगा, कुछ लोगों के लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा। पुराने टैक्स रिजीम में ढाई लाख तक कोई इनकम टैक्स नहीं है, ढाई लाख तक छूट है। ढाई लाख से लेकर पाँच लाख तक पाँच परसेंट की दर से इनकम टैक्स पे करना होता है। पाँच लाख से दस लाख तक बीस परसेंट की दर से इनकम टैक्स लगता है और दस लाख से ऊपर तीस परसेंट की दर से टैक्स लगता है। लेकिन इस नए टैक्स रिजीम में ढाई लाख तक छूट जैसे उसमें है वैसे इसमें भी है। ढाई लाख के बाद ढाई लाख से पाँच लाख तक पाँच परसेंट की दर है जैसे उसमें है, लेकिन यहाँ जो चेंज देखने को मिलता है वो पाँच लाख के ऊपर की इनकम वालों को देखने के लिए मिलेगा। पाँच लाख से ऊपर साढ़े सात लाख तक इसमें दस परसेंट टैक्स लगता है, जो कि वहाँ पर बीस परसेंट लगता है। ऐसे ही साढ़े सात से ला, साढ़े सात लाख से दस लाख तक की इनकम वालों को यहाँ फिफ्टीन परसेंट पर टैक्स पे करना होगा, फिफ्टीन परसेंट की दर से टैक्स पे होगा, जो कि वहाँ ट्वेंटी परसेंट ही था। अब दस लाख से ऊपर आते हैं, दस लाख से साढ़े बारह लाख तक यहाँ बीस परसेंट की दर से टैक्स पे करना होगा, जो कि वहाँ तीस परसेंट की दर से करना होता है। और साढ़े बारह से पंद्रह लाख तक यहाँ पच्चीस परसेंट की दर से टैक्स पे होगा, जो कि यहाँ तीस परसेंट से होता है। लेकिन पंद्रह लाख के बाद यहाँ भी तीस परसेंट ही लगेगा और वहाँ भी तीस परसेंट टैक्स ही लगता था।
ये हैं इस Section 115 BAC के फायदे। अब इसके नुकसान क्या हैं? तो जो पुराने टैक्स रिजीम में हमें बहुत सारी डिडक्शंस और एग्जम्पशंस हम क्लेम कर सकते हैं, हमें मिलती हैं, वो यहाँ ये सब आपको छोड़नी होंगी। कौन कौन सी टैक्स डिडक्शंस हैं जनरली जो हम क्लेम करते हैं या जनरली एक आम आदमी क्लेम करता है उनको, वो आपके सैलरीड पर्सन्स के केस में देखें तो स्टैंडर्ड डिडक्शन जो फिफ्टी थाउजेंड की मिल रही है वो अब आपको यहाँ नहीं मिलेगी। उसके बाद आता है house rent allowance. House rent allowance की डिडक्शन जो आपको कंपनी पे करती है हाउस रेंट के तौर पर, हाउस रेंट के लिए, वो हाउस रेंट की डिडक्शन, हाउस रेंट अलाउंस की जो डिडक्शन है वो यहाँ आपको नहीं मिलेगी। इसके अलावा जो लीव ट्रेवल अलाउंस आपको मिलता है वो अब आपको उसकी भी जो डिडक्शन है वो यहाँ नहीं मिलेगी। इसके साथ ही अगर आपने अपना एक मकान बनाया है या कोई आपकी प्रॉपर्टी खाली पड़ी है, उस पर आपने मकान बना रखा है, उस पर एक लोन चल रहा है, तो लोन की जो इंटरेस्ट आप पे कर रहे हैं उसका जो डिडक्शन वहाँ इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के हेड में आपको ओल्ड टैक्स रिजिम में मिलता था या आज भी मिलता है अगर आप ओल्ड टैक्स रिजिम में रहते हैं तो, वो अब आपको यहाँ नहीं मिलेगा। इसके साथ जो बड़ी डिडक्शंस हैं सभी पर अप्लाई होती हैं। एटीसी, एलआईसी, बच्चों की ट्यूशन फीस, पीपीएफ और भी बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स पर जो एटीसी की डिडक्शन है वो यहाँ आपको नहीं मिलेगी। एटीसीसीडी वन की जो डिडक्शन है वो अब आपको यहाँ नहीं मिलेगी। एटीडी जो हेल्थ इंश्योरेंस और प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप्स के लिए आपको मिलती है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वाली डिडक्शन, वो अब आपको यहाँ नहीं मिलेगी। और ऐसे ही जो पूरी सेक्शन 80 है, पूरा चैप्टर सिक्स ए है जो इनकम टैक्स एक्ट का, जो उसके अंतर्गत डिडक्शंस मिलती हैं वो सब आपको यहाँ नहीं मिलेंगी, केवल दो डिडक्शंस को छोड़कर जो कि नए टैक्स रिजीम में भी आपको दे दी गई हैं। वो है eighty C C D sub section two, जो एनपीएस नेशनल पेंशन स्कीम की जो डिडक्शन है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की, अगर आप एनपीएस में पैसा डालते हैं तो वो डिडक्शन आपको नए टैक्स रिजीम में भी मिलेगी। और eighty double J double E जो कि जो लोग व्यापार करते हैं और एक लिमिटेड नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ से ज़्यादा उन, एक नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ से ज़्यादा उनके यहाँ काम करते हैं, जिन्होंने पिछले सालों से के कंपैरिजन इस साल कुछ एक लिमिटेड जो नंबर उन्होंने बता रखे हैं, प्रेस्क्राइब नंबर है, उससे ज़्यादा लोगों को हायर करते हैं इस साल, तो उनको कुछ एडिशनल डिडक्शन दी जाएगी उन लोगों की सैलरी पर जो मिलती, जो eighty double J double A में मिल रही है सेक्शन, वो डिडक्शन भी आपको यहाँ इस नए टैक्स रिजीम में मिलेगी।
अब जिन लोगों पर, जो लोग एटीसी में इन्वेस्ट नहीं करते हैं, वो जिनको, और जो सैलरीड नहीं है, पहले बात कर रहा हूँ मैं, जो सैलरीड नहीं है, जो एटीसी की डिडक्शन, एटीडी सेक्शन 80 की डिडक्शन जो हैं चैप्टर सिक्स ए की नहीं क्लेम करते हैं, उनको मेरी सीधी सलाह है कि वो इस नए टैक्स रिजीम का फ़ायदा लें, क्योंकि उनको उनको डिस्काउंट, उनको डिडक्शन तो कोई है ही नहीं, उनको नए टैक्स रिजीम का फ़ायदा लेना चाहिए। लेकिन जो लोग एटीसी करते हैं वो एक बार अपना कंपैरिजन करें कि उनको फ़ायदा कहाँ है। अब बात आती है सैलरीड पर्सन की। सैलरीड पर्सन के केस में स्टैंडर्ड डिडक्शन तो जाएगी ही जाएगी, इसके साथ ही leave travel allowance, house rent allowance और भी कई अलाउंसेज हैं। बाकी ये कहिए सारे ही अलाउंस, सारे ही पर्क्स हैं जो कि अब उनकी डिडक्शंस आपको नहीं मिलेंगी। अब कौन कौन सी डिडक्शंस हैं जो एक दो रहे हैं जो छोड़ दी हैं अभी गवर्नमेंट ने, जो अभी आपको मिलेंगी। अगर कंपनी आपको कोई कन्वीनियंस का अलाउंस देती है ऑफिस आने जाने के लिए, वो डिडक्शन भी आपको अभी मिलेगी नए टैक्स रिजीम में। ये एक डिडक्शन ऐसी है जो अभी गवर्नमेंट ने छोड़ दी है। ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट का जो अलाउंस है, जो कि कहें specially abled persons, specially abled persons means handicapped and other types, उनको वो डिडक्शन अभी भी मिलेगी जो पहले भी थी। अब बात करते हैं कैसे इस नए टैक्स रिजीम का हम फ़ायदा ले सकते हैं। तो इस नए टैक्स रिजीम का फ़ायदा लेने के लिए आपको Section 115 BAC के लिए एक फॉर्म 10 IE, हालांकि अभी तक पोर्टल पर नहीं आया है, पोर्टल पर जल्दी आने वाला होगा, मैं समझता हूँ शायद इस हफ्ते आ जाएगा। आपको वो फॉर्म फाइल करना होगा, तब आप इस नए टैक्स रिजीम का फ़ायदा ले सकते हैं। और उस फॉर्म को फाइल करने का जो एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट होगा वो उस, वो उस नंबर को आपको अपने आईटीआर में बताना होगा कि ये आप इस दिन आपने ये form ten I section one one five B A C नए टैक्स रिजीम को अवेल करने के लिए, इस ऑप्शन को अवेल करने के लिए आपने फाइल किया है, और उसकी डेट और एक्नॉलेजमेंट नंबर वहाँ आईटीआर में डालना होगा। लेकिन ये बात और ध्यान रखिए कि एक बार ये नए टैक्स रिजीम में आने के बाद आप जब तक इस नए टैक्स रिजीम को नहीं छोड़ते हैं तब तक ये आप पर अप्लाई होगा। मीन्स अगले साल आप पुराने टैक्स रिजीम में आना चाहें तो आपको इसे छोड़ना होगा, और ये आप केवल एक ही बार once in a life time कर सकते हैं। अगर आपने इस बार एक बार इस सेक्शन को लेने के बाद इसे छोड़ दिया तो आप इस सेक्शन को दोबारा कभी भी जीवन में नहीं ले पाएंगे।
इस बात पर ध्यान दें आप विशेष तौर से कि एक बार ही आप इस Section 115 BAC के तहत आ सकते हैं और एक बार ही आप इस सेक्शन को छोड़कर जा सकते हैं। एक बार आपने जब कभी फ्यूचर में सेक्शन छोड़ दिया तो फिर आपका आप, आप कभी ये जो नई दरें हैं टैक्स के रेट्स की वो नहीं ले पाएंगे। इसलिए बहुत अच्छे से कैलकुलेशंस करें, अपने फ्यूचर्स के एक दो सालों को, दो चार सालों को भी देखें जितना आप प्लान कर सकते हैं कि एक बार इस सेक्शन को आपने ले लिया तो ये मान के चलिए ये आपके लिए लाइफ टाइम सा ही है, क्योंकि फिर कभी अगर आपने इसे भविष्य में छोड़ दिया तो ये आपको दोबारा नहीं मिलने वाला है। इस बार तो आप फ़ायदे के लिए ले लें और अगली बार छोड़ दें तो आगामी फिर कभी आप इसके कम रेट्स का फ़ायदा नहीं ले पाएंगे। और कोई क्वेरी हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर लिंक्स में है, और कहें तो आप मैं एक बार भूल कर बता देता हूँ, आप चाहें नोट कर सकते हैं, nine six nine zero seven three six triple zero. और आप फेसबुक व्हाट्सएप पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं और अपडेट्स ले सकते हैं। लिंक्स आपकी इस वीडियो में नीचे दिए गए हैं। Thank you my dear friends, okay.